हेलो अब्रीवान दिस वीडियो फ्रॉम डेस्टिनी ऑ बियलोजिकल साइन्सेस आज के आमड़ा क्लास 11-12 बेर बियलोजिकल साइन्सेर टीचर रिक्रूट मेंटेचे पोडिक्खा हुए चिला द्वाजास सोलो शाले पोडिक्खर कॉर्ष्टेन पोस्न उद्धर हम्रा एकाने डिस्कॉर्ष करें फर्स्ट कॉर्ष्टेन जोदी अम्रा देखी स्कॉर्ष्ट नामबर बन कि अभभी सतोडि बव इसता कोथाय पावगाजाय बाट वेट यूं फाइंड लटम साब्लेवीडर्मी जोथाय बाइल चे कवरिंग। इस नोली कि कांञ राक की बोली कुल। कुल। कुल नीचे ठाके अपिडैर्मिस, कुली हो नीचे आपिढाळी . इअधित्य जोदि नात्हूस तौ्ण होया। थाके तकं तके बोलची बहु स्तोरियो एपिडार्मी से चोथी अनिक्लो लेयर थाके तकं तके बला है बहु स्तोरियो एपिडार्मी एई रखों बहु स्तोरियो एपिडार्मी समाधे दाखा जाए नेरियाम स्पीसिस नरियम species स्वो एंसर उले बी ऑ्ट्षण वान नरियम लीफ हैं मोट्थे रुखं दखा जै नरियम लीफ हैं मोट्थे एबाम इरम लीफट टीक परकृटि सुच्छे नरियम लीफ आपस को स्वक्ता इदे की दखा जै संकेन स्टो माटा बारें शंकेन स्टमाटा और इन अरिया लिप रहा नौ शो नेक्स कोई नॉम्टर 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 की तो कुण टी एक एंडोफाइटिक स्विबल इन डॉम्टर नॉम्टर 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 नॉ उडोगोनियाम स्पीसीज, जेलिडियाम, नॉस्टर और कॉंडरा स्पीसीज तो एक रहां दाखा जाच्चे, शिम्बाइटिक और एंडोफाइटिक स्वोईबाल निशाबे कार्च करें एडोफाइटिक स्वोईबाल एंडोफाइटिक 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 स नौ., question no.3. question no.3, says Desch uses some verenuprac руки 3 would be homosporus 3 to 5 आमादर रेखारे जानता अबेजह, Homosporus ए heterosporus मोत्य त वहात्य के Homosporus… Homosporus और हेटरोस्पोरास और हेटरोस्पोरास स्ट्रेड़ोफाइट सर्मुद्ध आमना कादर बोल्वो जे समस्टो स्ट्रेड़ोफाइटर खेतरे की हाए ना सेम टाइप आप स्पोर तोरी हाए होमस्पोरास और खेतरे की हावे सेम टाइप आप स्पोर होमस्पोरास प्रोड्यूस सेम टाइप आप स्पोर ही धारोने स्पोर्ट तो ही धारोने स्पोर्ट तो इडी करें सेम टाइप अप स्पोर्स हेट्रो िक्रोस्पोर यद्रों स्पोर पैट्स पीमायव गयरोस्पोर शैलने स्पोर ओड़ने स्पोर्परं। तो हैं इसमित कि माइन पननना थैं प्ले टाफ सब्सक्राइश नोरे का स्बस्राल का आ 사건 आ heteroesporas are diocese right so question number three answer will be polystone fish lotum species now question number four namely kito kone would with hormone tefal pakate sahajyo kare it will be ethylene so we know that ethylene is a fruit ripening hormones so answer will be ethylene now question number next question koreth to kone ti prokaryotic jibeer boishisto peptidoglycan juk to koshpachir 70s dharna ribozome pardha bito anganuron on koshthiti ebang shab kati so amaya jani je prokaryotic koshir mohde ki thake prokaryotic koshy peparytic gland selval selval with peptidoglycan these are correct 70s type of ribozome thake yes prokaryotic ribozome 70s type and edmo de ki thake kordda bito anganur on koshi thake kordda bito anganur on koshthit eukaryotic koshye kordda bito anganur thake hale and so answer will be all of this that is soft squatty चीकाज़ें? नाव, कुछिन नम्बर 6 निम्हें लुटी की तो कौन हर्मोन की? बास्व मोचन प्रतीरोधी बोच्टो इसाबे काज करे बास्व मोचन के बादा दाय बादाय तर्मिनेश्ट ट्रांस्पिरेशन रिटेन रिटार्डन्ट इसाबे काज करे अच्च्छ रिटेश्टो इसाबे काज करे this answer will be option A that is ABA abscutetic acid dollar transpiration retundant नालिजोमिक condition पून खेत्र कुछिट्र हरे? नालिजोमिक त्वन-2 we know that monoujuみक is 2N-1 2N-1 1 is mono-zomic 2-2 is null-zomic Twin Plus 1 Is Trisomic Condition Trisomic Twin Plus 1 Plus 1 2N plus 1, plus 1, double trisomy, these are different conditions, so here will be nanosomic condition is 2N minus 2, this is a chromosomal aberration, ETS, how many ATP molecules are formed from FADH2 oxidation in, in termination of oxidation through ETS, FADH2 theke kato honu, ATP 2D hoi, FADH2 the camera jani, old concept honu jai, 2 honu 2D hoi, modern concept honu jai, 1.5 honu ATP 2D hoi, 1.5 molecules of ATP produce old numu jai 2 and NADH1 take kato oi yai, NADH take 3 honu tu yoi yai 3, modern honu jai 2.5 слож 2.5 now so answer will be option 2, now question number 9, Rahul रौर्फिया सर्व disinfectyा में रौर्फिया सर्विया है, कोर अंः बाभरत this will be root also now next is non motile non motile colonial alga non motile colonial alga konti non motile colonial alga इता मुख करते पारे ना non motile colonial algae so option a is chlorella hydrodictine ulva volvox so answer will be hydrodictine right now volvox also is a colonial alga but it's a motile right now next is cold wall cold wall what is cold wall cold wall cold wall cold wall below cold wall cold wall fossilized actually petrified fossils जेखाने की हाय ना first cold balls cold balls are petrified petrified cold balls are petrified plant petrified plant organ of about spherical shape ते एता की हाय गोलाकार हाय प्रिफाय स्फेरिकल न्सेफ प्रिकल न्सेफ प्रिकल सेह गोला कार हायँ ते आताय बोल जाय न्सेफ ते प्रिक्षाइब होया न्सेफ ते असे बोल्ल लाकार होयाँ नो कोभा़्स ना? क्याल्सियम कार्बोनेट, आयरोन सालफाइट and more in the buried plant of the parts एगलो क्याल्सियम कार्बोनेट एगलो इन्फिल्ट्रेशन, magnesium carbonate, calcium carbonate, iron sulfide एगलो दी इन्फिल्ट्रेशनेर मध्दमें एगलो एर मोते इन्फिल्ट्रेटेड हाए एबां planted buried पर जेगलो नीचे जमाथा केशे एगलो जेटाकी कोँछे ना fossil याटाके coal ए कनभार्ट होते बाधा दिछे प्रिवेन इस आक्चुल्स प्रिवेन कार्टिकल्स प्रिवेन कान्वर्शन अव प्लायन स्ट्रक्चर इंटो कोल और लीड टु पेट्रिफिकेशन तो पेट्रिफिकेशन बा उसी बुतो जिवास्मो पेट्रिफाइड फोसिल्स यदे किन्तो कोले कनभाट होते बाधा दिछे कुण कुण कुलो किछो किछो आइरन इन्फिलिटरेशन, क्यालिसम करने इन्फिलिटरेशन एक गुलो राइट पेट्रिफाइड फोसिल्सु lift कारस्टिए सिस्टिकरे चोलो न जschein टीक पडाटतो बुड जैने टॉल। यदिविन THE बें genetic elements भाला हाई टेक छेट राइ t Ły या रित रांस पोजन नवा कुसर नूमबर 13 claystogaमा जबास फ्लावर सिर्ट केम स्वलूवाव लाव लुग स्वलॉ इस ही सॉबस्टो फ्लावर द्रि बाला है कर चैस्मगमास होलो चैस्म collects फ्लाबर हुण्ये ओफ स्प्त्वावर दें ऑक्श्मिन diagnosed चाश्ज कूटे अमेन बंगलन को स्थूड़ । देस नो मैसी इच्छिर सीडर है। अमेन थे यह सूद्धीन होलो podcast नौ नेक्स्स टाम्र दिख्री कुर्षिन नम्बर 14 एक कुछ्छो पुंकेशर कोण गोत्र उद्विर दाखा जाए जोल बेए अच्छो बेए अच्छो ए अधिस माल भेशी फैविर मोद्दे दाखा जाए आलग राशायनिक धुआशा तोरी काधी पदात्य भुलो दिस वि अ आलग जो झालग प्रैण ए